Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz. और यार आपने लास्ट वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको specialization का डिफरेंस बताया था बिटवीन Marketing एंड फाइनेंस, उसके अंदर आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया और बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आए कि सर Marketing और HR के बीच में क्या डिफरेंस है, इस बार आप HR के बारे में भी बताइए। तो आज की वीडियो के अंदर यार मैं Marketing और HR का एक कंपैरिजन ड्रॉ करके आपको बताने वाला हूं कि अगर आप कंफ्यूज हो कि आपको फाइनेंस में नहीं जाना और आपको Marketing और HR में से कौन सी फील्ड में जाना चाहिए, तो आपको इनमें से क्या-क्या करना होता है, Marketing में क्या करना होता है, HR में क्या करना होता है, सब कुछ आज की वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। So my name is Anubhav Gupta, let's start. इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would request you यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना एंड आप प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। इसके ऊपर हम डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं एंड अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमारा ये डाउट सॉल्विंग ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। इसका नाम है फेसबुक के ऊपर, आप स्टडी बज के नाम से इसको सर्च कर सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप स्टडी बज का पेन ड्राइव कोर्स लेना चाहते हो तो ये हमारी वेबसाइट है W W W dot Studybuzz dot co dot in. यहाँ जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको पेन ड्राइव कोर्स के बारे में मिल जाएगी। यहीं आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो पेन ड्राइव कोर्स का। और हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जो कि तरीके की एक टेस्ट सीरीज होती है जिसकी वैलिडिटी थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक होती है, जिसमें बेसिक मॉडरेट एडवांस लेवल तक के क्वेश्चंस होते हैं। आपको sectional as well as full length mocks भी बहुत सारे एग्जाम्स के मिलते हैं। इसकी डिटेल्स आपकी स्क्रीन के सामने है। इसके अलावा आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसमें आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी preparation कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स मैं बेसिक डिफरेंस के बारे में बात करूं तो दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है। HR के अंदर आपको क्या करना होता है, HR के अंदर आपका एम होता है to keep your employee satisfied, productive and in line with companies की वैल्यूज एंड ब्रांड, because जो एम्प्लॉइज होते हैं वो ही कंपनी के हार्ट एंड सोल होते हैं। सो, अगर एम्प्लॉइज को अगर आप ढंग से मैनेज नहीं कर पाओगे तो बिजनेस मैनेजमेंट नहीं हो सकती है। तो वो ही काम HR का होता है कि आजकल की जो जॉब मार्केट है बहुत ही ज्यादा वो डायनेमिक है, इंप्रूव हो रही है और इंप्रूव हो रही है और कंपनीज को बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है टू मेक श्योर कि एम्प्लॉइज वो छोड़ के ना जाए, because किसी एम्प्लॉय को वापस लेके आना या न्यू एम्प्लॉय को लेके आना, उसे ट्रेन करना, उसको सैलरी देना, उसको सारी चीजें समझाना, इसमें बहुत ज्यादा टाइम लगता है एंड टाइम is money. और कोई जो लार्ज HR डिपार्टमेंट होता है उसके अंदर और भी बहुत सारे स्पेशल डिपार्टमेंट्स होते हैं, for example discipline, compensation, benefits, training and recruitment. और Marketing के बारे में बात करूं तो Marketing चार पीज के अराउंड रिवॉल्व करता है, product, place, promotion and price. ये चारों चीजें क्या होनी चाहिए, ये Marketing की डिपार्टमेंट का रोल होता है। इसके अंदर फोकस क्या होता है कि सिर्फ और सिर्फ सेल्स नहीं बढ़ानी है, और भी क्या मेजर्स हमें लेने हैं ताकि हम एडवर्टाइजिंग से, पब्लिक रिलेशन से, कॉर्पोरेट ब्रांडिंग से और मार्केट रिसर्च से अपनी प्रेजेंस को और डोमिनेट कर सके और ज्यादा मार्केट को कैप्चर कर सके। ये सारे काम कौन करती है, ये Marketing डिपार्टमेंट किसी भी कॉर्पोरेशन के करती है।
उसके बाद फ्रेंड्स अगर मैं बताऊं कि स्किल सेट क्या रिक्वायर्ड है, अगर कोई बच्चा Marketing में जाना चाहिए, अगर Marketing में जाना चाहता है, अगर आप बहुत ही क्रिएटिव नेचर के हो, आपकी गुड कम्युनिकेशन स्किल्स है, आपके अंदर पावर ऑफ परसुएशन है, आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटीज है, आप टीम को लीड कर सकते हो, एनालिटिकल माइंडसेट है, तो आपको Marketing के अंदर जाना चाहिए। एंड अगर आपकी बहुत अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स है इन हैंडलिंग पीपल, तो आप HR में जा सकते हो। आपके अंदर एडमिनिस्ट्रेशन स्किल्स हैं, अगर आप बहुत ही ज्यादा प्रोएक्टिव हो, आपको रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन करना आता है या आप सीख सकते हो, या आपको टीम वर्क के अंदर आपकी स्किल है कि आप टीम के अंदर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हो, और आप एनालिटिकली ड्रिवन हो कि कौन सा एम्प्लॉय कहां पे कैसे परफॉर्म करेगा, कौन से एम्प्लॉय को कैसे आप इंप्रूव कर सकते हो, या कौन सा एम्प्लॉय जो परफॉर्म नहीं कर पा रहा है उसके क्या रीजंस है, क्या वर्कआउट कर सकते हैं और कैसे कंपनी को हम बेस्ट परफॉर्मेंस निकाल के दे सकते हैं। अगर फ्रेंड्स मैं बताऊं कि कौन से बच्चों के लिए सूटेबल है HR और कौन से बच्चों के लिए सूटेबल है Marketing, तो अगर मैं HR के बारे में बात करूं तो जो बच्चे बिल्कुल स्टेबल करियर के अंदर जाना चाहते हैं, जिनको कुछ ऐसा नहीं चाहिए कि यार हमारी जॉब प्रोफाइल बहुत हेक्टिक या अनअचीवेबल टारगेट्स हमारे ऊपर हो जाएं, तो अगर ये आपका है कि यार हाँ मुझे एक स्टेबल करियर ऑप्शन चाहिए, तो आप HR के अंदर जा सकते हो। और अगर जो बच्चे Marketing में जाना चाहते हैं, अगर आप यार डायनेमिक नेचर है आपकी और आप रेडी रहते हो वर्क करने के लिए चैलेंजिंग एंड कॉम्प्लेक्स एनवायरनमेंट के अंदर, तो आप श्योरली आपको Marketing के अंदर जाना चाहिए। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं कि दोनों के स्कोप क्या क्या हैं, HR का स्कोप क्या है कि HR ऑलमोस्ट हर बड़ी कंपनी के अंदर चाहिए होता है, HR डिपार्टमेंट के बिना कंपनी नहीं रन कर सकती। और कौन-कौन सी जगह पे इनकी रिक्वायरमेंट होती है कॉम्पनसेशन एंड बेनिफिट्स के लिए, रिक्रूटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि बिना HR के रिक्रूटमेंट हो ही नहीं सकती, रिक्रूटमेंट एंड स्टाफिंग के लिए, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के लिए। आपने रिक्रूट तो कर लिया लेकिन अगर उसको ट्रेन ही नहीं किया तो वो क्या वो अपनी जॉब परफॉर्म कर पाएगा? कभी नहीं कर पाएगा। इसके अलावा एम्प्लॉइज के साथ रिलेशन कैसे मेंटेन करके रखना है, एम्प्लॉइज की सेटिस्फैक्शन कैसे आपको मेंटेन करके रखनी है, लेबर लॉज आपको पता होने चाहिए ताकि आपके लीगल कॉम्प्लायंसेस रहें, ऐसा ना हो कि आप लेबर लॉ के अगेंस्ट कुछ काम कर दो और फिर कंपनी के ऊपर कोई लीगल ट्रबल आ जाए। एंड Marketing के बारे में अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर ऑप्शंस होते हैं हॉस्पिटैलिटी में जाने का, एडवर्टाइजिंग में जाने का, ई कॉमर्स में जाने का, digital marketing, branding, international marketing, product development और भी बहुत सारी फील्ड्स होती है जहां पे आप Marketing के बाद अपना करियर बना सकते हो। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं कि पढ़ाया क्या-क्या जाता है HR के अंदर और Marketing के अंदर, तो management process and organisation theory, HRM आपको पढ़ाया जाता है, सीएसआर यानी कि corporate social responsibility and business ethics, quantitative techniques आपको HR के लिए कैसे यूज करनी है, क्वांटिटेटिव टेक्निक्स के अलावा फिर आपको एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट कैसे करनी है, लेबर लॉज आपको पढ़ाए जाते हैं क्योंकि मैंने अभी आपको जस्ट बताया था, ऑर्गेनाइजेशन चेंज एंड डेवलपमेंट आपको पढ़ाया जाता है, स्ट्रैटेजिक एचआरएम आपको पढ़ाया जाता है and human capital and HR audit भी पढ़ाया जाता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो HR के अंदर आपको पढ़ाए जाते हैं। Marketing के अंदर आपको Marketing मैनेजमेंट पढ़ाई जाती है, ऑपरेशंस मैनेजमेंट पढ़ाया जाता है, consumer and brand insight strategy पढ़ाया जाता है, digital marketing and social media management पढ़ाया जाता है, forecasting, modelling, marketing, new product strategy, branding and marketing पढ़ाया जाता है, इंटरनेशनल Marketing पढ़ाया जाता है, सेल्स फॉर मैनेजमेंट पढ़ाया जाता है। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं कि जॉब प्रोफाइल्स क्या-क्या होती है, तो जो बच्चे MBA in HR करते हैं उनकी जॉब किस-किस, अ, प्रोफाइल पे लगती है, वो HR मैनेजर बन जाते हैं, स्टाफिंग डायरेक्टर बन सकते हैं विद एक्सपीरियंस, कॉम्पनसेशन मैनेजर बन सकते हैं, एम्प्लॉय रिलेशन मैनेजर बन सकते हैं, director of HR training and development बन सकते हैं विद, अ, एक्सपीरियंस। उसके बाद ह्यूमन रिसोर्स कंसल्टेंट्स बन सकते हैं, इंटरनेशनल HR प्रोफेशनल्स बन सकते हैं, एम्प्लॉय एजुकेशन कंसल्टेंट बन सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्स एग्जीक्यूटिव बन सकते हैं। और अगर मैं Marketing के बारे में बात करूं तो Marketing मैनेजर बन सकते हैं, brand manager, sales manager, business development executive, business development manager, market research analyst, product manager, relationship manager और भी बहुत सारी प्रोफाइल्स होती हैं जिसमें आप HR और एज वेल एज Marketing में आपकी जॉब लग सकती है। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं सैलरी की, तो सैलरी मैंने जैसे कि आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि कोई ऐसा स्ट्रेट जैकेट फॉर्मूला नहीं होता जिसके ऊपर हम सैलरी डिसाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जिसमें सबसे बड़ा फैक्टर है कि इंस्टीट्यूट आपने किससे MBA करी है। फॉर एग्जाम्पल मान लो अगर आपने HR करा है एक्सएलआरआई से या आपने एक्सएलआरआई, आपने HR करा है टिस से, तो यहां से आपको HR के लिए बहुत अच्छी सैलरी मिल सकती है। ऑन दी कॉन्ट्रेरी अगर आपने Marketing करा है टॉप आईआईएम से, तो यहां पे आपको फिर Marketing के लिए बहुत अच्छी जॉब्स और बहुत अच्छी सैलरी मिल सकती है। तो जितनी आपके इंस्टीट्यूट की वैल्यू है उतना ही आपके सैलरी के अंदर आपको उसका रिटर्न देखने के लिए मिलेगा। आपका खुद का स्किल सेट कैसा है वैसा देखने के लिए मिलेगा, परफॉर्मेंस आपकी कैसी रही है बी स्कूल के अंदर, कंपनीज कैसी आई हैं, एलुमनाई नेटवर्क कैसा है, करंट मार्केट सिचुएशन कैसा है, आपने कौन सी कंपनी के अंदर अप्लाई किया था, उस कंपनी ने आपको सिलेक्ट किया तो उसने आपके अंदर क्या देखा है, ये बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिसके ऊपर सैलरी डिसाइड होती है। लेकिन अगर आप टॉप कॉलेज से चाहे HR कर रहे हो या टॉप कॉलेज से आप Marketing कर रहे हो तो आपको सैलरी का चैलेंज नहीं आएगा। लेकिन अगर आप बी ग्रेड या सी ग्रेड या डी ग्रेड कॉलेज से चाहे आप HR कर रहे हो चाहे आप मैनेज या आप Marketing कर रहे हो, तो वहां पे फिर सैलरी उसी अकॉर्डिंग कम हो जाएगी। सो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर जिसमें मैंने आपको HR और Marketing का डिफरेंस बताया। आप अपने कमेंट्स के अंदर सजेशंस दे सकते हो कि सर आप और कौन से टॉपिक पे मुझे वीडियो बनानी चाहिए, उसके ऊपर हम वीडियोस आपको फ्यूचर में प्रोवाइड करते रहेंगे। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स ऑर्डर करना है तो ये हमारी वेबसाइट है और आप हमें whatsapp या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.